सराब की नसे में यूवक गिरफतार वही सराब कारोबारी भागने में सफल बिहार सरकार के घोश्ड़ा के बावजूती बिहार में पूर्ड शराब बंदी का असर नहीं हुआ हम बात कर रहे हैं खगड़िय बेलदौर की जहां सराबी और शराब कारोबारी फलफूल रहे हैं देशी वा विदेशी शराब कई बार पकड़ी तब भी शराब कारोबारी जहरीली देशी शराब बेशने में बाज नहीं आते वहीं बेलद और थना छेत के स्थारी पंचायद गाम कचहरी रोड में पुलिस की गारी देख सराब कारोबारी शाइकल पर लदे सराब की बोरी छोड़कर फरार हो गया सराब विक्रेता गोशाला पत्थ होकर शाइकल लाद कर सराब विक्री के लिए ले जा रहा था वहीं बेलद और थना के एस आई मुहमद मनीर को सफलता मिली सराब कारोबारी की शिनाक्त की जा रही है वहीं बेलद और पंचायद के वार्ड नंबर सोला में सराब के नसे में अपने परिजनों को गाली गलोच कर रहे थे वहीं उक्त सराबी के परिजन महादेयो सर्वा ने अपने तीस वर्षी पुत्र जीतेंद कुमार के विरुद पिता ने बेलद और थना को आवेदन दिये पिता के आवेदन पर बेलद और पुलिस ने सराब के नसे में युवक को गरफतार कर थाना लाए वही सरावी के पिता का कहना है कि मेरे पुत्र सराव का कारोबार करता था यह गलत कारोबार है मना करने पर गाली गलोच के साथ मार पिट करने लगता बेलदौर पुलिस के साई मुहम्मद मनीर ग्रफतार कर दिन के करीब 3 मजे बेलदौर थाना लाए वही सरावी का मेडिकल साम के साथ वजे कराया गया जब पुलिस किसी भी सरावी को पकड़कर लाते हैं तो तुरन सरावी का मेडिकल किया जाता है करीब चार गंटे के बाद सरावी का मेडिकल कराया गया इसके पीछे क्या कारण था कई मोटी रकम लेकर छोलने का पुलिस प्रसासन बाइक देने से इंकार कर दिया बिहार जे अमित कुमार की खास रिपोर्ट